मैं 2006 में मैंने दसवीं पूरी की। इक्कीस मार्च को मेरी परीक्षा ख़त्म हुई थी और 24 मार्च को मेरे पापा की डेथ हो गई। हमारी छोटी सी बाइसाइकिल रिपेयरिंग की दुकान है। तो आ, पापा के जाने के बाद एक निर्णय लिया कि <clears throat> घर के सब प्रेशर आने लगे कि अभी घर का किसी को तो का ध्यान दे, देना पड़ेगा। तो मैंने डिसीजन ले लिया यार अभी पढ़ाई छोड़ देंगे क्या करना है। दसवीं कर ही ली थी दुकान रिपेयरिंग की है बट एक समय पर मेरे पापा बहुत बड़े सप्लायर थे होलसेलर चोरी वोरी हो गई थी तो फिर बाद में धंधा कम हो गया। सो, एक डिसीजन लिया कि अभी पापा के धंधे को वापस रिवाइव करेंगे पूरी तरह से डेडिकेटेड काम करेंगे। और पढ़ाई छोड़ने का पूरा मन बना के मैं धंधे में आ गया। एक डेढ़ महीना मैंने फुल तरीके से बिज़नेस बढ़ाने के लिए पूरा प्लान वगैरह कर लिया था। उसके बाद फिर रिज़ल्ट आया टेंथ का तब मैं अपने स्कूल में टॉपर था। घर पे आया सब रो रहे थे। <laughs> अभी बहुत अजीब लग रहा है। मैं कल इतने सर इतने इंटरव्यूज़ दिए मैं कभी नहीं रोया। पता नहीं चाणक्य मंडल का स्टेज है। अपने परिवार जैसा है इसलिए रोना आ रहा है। हाँ तो मैं घर पे आया मम्मी से बातचीत हो रही थी। आ, फिर मम्मी ने तभी मेरे को पहले ही बोल दिया कि हम लोग सब काम करने वाले हैं तू पढ़ाई कर। तो इलेवेंथ और ट्वेल्थ ये दो मेरी ज़िंदगी के अभी तक सबसे कठिन वर्ष रहे हैं। मैं <clears throat> मेरा उस समय शेड्यूल ऐसा था मैं सुबह सात बजे छः बजे उठता था निकलता था सात बजे कॉलेज एक बजे वहाँ से दो बजे से रात को दस बजे तक मैं ट्यूशन्स पढ़ाता था। मेरी बहन स्कूल में पढ़ाती थी ट्यूशन्स पढ़ाती थी। मेरे को एक मिनट सेटल होने देंगे? या प्लीज़ ओके। मुझे यूजुअली रोना नहीं आता है सब बताते हुए। मैं बहुत प्राउड हूँ ये सब चीज़ के लिए। आ, लेकिन गॉड नोज़ क्यों हो रहा है। ओके सो मैंने फिर इलेवन मैं सुबह सात बजे से एक बजे तक कॉलेज में रहता था आता था दो बजे से रात को दस बजे तक ट्यूशन पढ़ाता था। दस बजे रात को दुकान पे जाके हिसाब किताब करके दुकान बंद करके वापस घर पे आते थे फिर रात को पढ़ाई वही बारह एक बजे तक सोना जैसे अभी शेड्यूल है वैसे तभी भी था। तो मेरी मम्मी उस समय दुकान चलाती थी मेरी बड़ी बहन है मुझसे एक वो स्कूल में पढ़ाती थी ट्यूशन्स पढ़ाती थी। तो मेरा इलेवन ट्वेल्थ जो है पूरा इसी इसी तरह से गया हुआ है। तो मुझे अभी मैं एक प्रसंग बताना चाहता हूँ। मैं टेंथ स्टैंडर्ड का रिज़ल्ट लगा था और मुझे एडमिशन लेने के लिए वो अभी डोनेशन लगता है ना तो दस हज़ार रुपये हमारे यहाँ एक ही कॉलेज है अच्छा जहाँ पे पढ़ाई जा पढ़ाया जा सकता है। सो वहाँ पे दस हज़ार रुपये डोनेशन था, भरना था, पैसे नहीं थे। तो ऐसा मैं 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 और मम्मी ऐसे दुकान पे बाहर बैठ के ऐसे चर्चा कर रहे थे। मैं बोला मम्मी को, मम्मी जाने दो, क्या करना है, मेरा मेरा मन वैसे भी बन चुका था मेरे को दुकान करना है, है ना। सो मैं बोला मम्मी जाने दो, क्या करना है पढ़ाई करके, मैं एक साल रुकता हूँ, अगले साल वापस से देखा जाएगा कुछ होगा क्या। और मम्मी वैसे मायूस बैठी थी। तो मेरे पापा का जो ट्रीटमेंट करते थे वो डॉक्टर में दुकान के सामने से जा रहे थे।
वो अपने बच्चे का एडमिशन करवाने के लिए आए थे और वो मुझे देख के रुके वहाँ पे, रुके, उन्हें पूछा क्या चल रहा है, तो मैंने पूरा इंटर बताया कि सर ऐसा ऐसा है, मैंने सोचा है मैं पढ़ाई नहीं करूँगा, है ना। तो उन्होंने अपनी जेब से तुरंत दस हज़ार रुपये निकाल के दिया, बोला ये लो जाओ एडमिशन करवा के आओ। लिस्ट, सेकेंड लिस्ट लगने को आधा घंटा बाकी था, तब मैं वहाँ पहुँचा, है ना, और बहुत रिक्वेस्ट की, लिस्ट बन चुकी थी सेकेंड लिस्ट, है ना, बहुत रिक्वेस्ट की, ऐसा करके मेरा इलेवन ट्वेल्थ का एडमिशन हुआ। एडमिशन तो हो गया, छः सौ रुपये महीना फीस है, क्या किया जाए। आ, तो मैं, मैं जब पहले एडमिशन लिया तो मेरे दिमाग में बहुत चीज़ क्लियर थी, मैं पैसे भरने वाला नहीं हूँ, है ना। मैं बोला मैं जी तोड़ पढ़ाई करूँगा, मैं अच्छा मार्क्स लेके आऊँगा और मैं बाद में हमारे जो प्रिंसिपल हैं उनको मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरी फ़ीस माफ़ कर दी जाए। पहले ही महीने में मैं क्लास में अभी भी जो लोग जानते हैं मेरी आवाज़ थोड़ी अच्छी है, मैं एक भी क्वेश्चन पूछ लो तो सब थोड़ी आवाज़ मजबूत लगती है, है ना। तो सारे टीचर्स इंप्रेस हो गए और सबने, सबको पता चल गया था कि मेरे घर पे ऐसी सिचुएशन है। दो साल की पूरी फ़ीस मेरे टीचर्स ने भरी है, मैंने एक रुपया फ़ी भरा नहीं है इलेवन ट्वेल्थ। इसके बाद ट्वेल्थ का सी ई टी वगैरह दिया, ये सब के मैंने एक रुपया मेरी पढ़ाई पे आज तक खर्चा किया नहीं है। मेरी मम्मी ने किया है, ऑफकोर्स बहुत कम किया है कंपेरेटिवली। मेरे को सबका, मेरे फॉर्म्स का पैसा कोई भर देता था, मेरे बुक्स का पैसा कोई दे देता था, ऐसा हुआ है। सी ई टी दी, सी ई टी में 180 मार्क्स आए 200 में से। ये हुआ कि एडमिशन लेना है। अब इंजीनियरिंग में अच्छा खासा पैसा लगता है, तो मम्मी ने दो साल में पैसे जमा करके रखे थे, बहन कमाती थी, मेरी सैलरी थी। फर्स्ट ईयर का हो गया, बोला फर्स्ट ईयर में जाके एक लाख रुपए का पूरा बजट था, सत्तर हज़ार फीस, रहना खाना, एक लाख रुपए का बजट था। बोला ठीक है अपना फर्स्ट ईयर हो गया, एडमिशन ले लिया। अगेन सेम थिंग, मैंने बोला कि फर्स्ट ईयर का फीस भर दिया, सेकंड ईयर का फीस भरने का नहीं है, ठीक है। फर्स्ट ईयर में जब आए, देखो ये अब मैं यहाँ पे, अब ठीक है, अब मैं मेरे फॉर्म में आ गया, ओके। अभी यूपीएससी में जब हम प्रिपरेशन करने आते हैं तो सबसे पहले हमको बताया जाता है कि चीज़ें बहुत डिफिकल्ट है, है ना। अभी जैसे भैया ने बोला कि वरुण जितना बोलता है उतना ईजी पेपर भी नहीं है, है ना। अब मैं बताता हूँ इसका रीज़न क्या है। देखो आप जब, जब भी प्रिपरेशन शुरू करते हैं तो हम बहुत सारे लोगों से जाते हैं बात करने के लिए, ठीक है। यूपीएससी में सक्सेस रेट बहुत कम है, पॉइंट थ्री परसेंट से भी कम। सो अगर आप अगर आप सौ लोगों से बात करोगे तो चांसेस है कि सौ के सौ सक्सेसफुल नहीं रहे होंगे, है ना। तो इसके लिए बाहर एक बहुत ही नेगेटिव एटमॉस्फेयर है कि आप एग्जाम दोगे तो लोग क्लियर ही नहीं होते हैं, है ना। तो इसके लिए आपको लगता है कि कितना भी पढ़ लो आप क्लियर नहीं होगे, इसलिए आपको लगता है बहुत पढ़ना पड़ता है, इसलिए आपको लगता है कि यार बहुत डिफिकल्ट है। सो, मैंने कभी ऐसा सोचा नहीं, मुझे पता था यार मेरे को अस्सी आईएएस बनते हैं यार हर साल, मेरे को एक ही सीट चाहिए, मेरे को अस्सी सीट नहीं चाहिए, है ना। तो आ, जब मैं इंजीनियरिंग में आया तब फर्स्ट ईयर में भी सेम सिचुएशन थी। यानी मैं मैं ये सोच के तो आया था पढ़ के मेरे को मार्क्स लेने हैं, ऐसे मेरे को स्कॉलरशिप लेनी है। फर्स्ट ईयर में आया, सबने डराने लगे, यार इंजीनियरिंग में तो बैकलॉग लगता ही है है ना, बिना बैकलॉग के अगर तू पास हो गया तो तू इंजीनियरिंग की ही नहीं है, ठीक है। जो टॉपर लोग होते हैं वो अलग ही दुनिया के होते हैं। सो मैं थोड़ा सहम गया, लोगों ने क्लासेस वगैरह लगा लिए, सब्जेक्ट के लिए मैं क्लासेस लगा नहीं सकता था, तो मैंने फुल टाइम अच्छी तरह से मैंने बोला यार इनको हटाओ, मेरे को जो करना मैं वो करता हूँ, ठीक है। ये एटीट्यूड मेरे अंदर मेरी मम्मी की वजह से आया, मेरे को जो करना है उस पर ध्यान देता है, दुनिया क्या बोल रही है उसे क्या करना है, ठीक है। तो मैंने फर्स्ट सेम में पढ़ाई शुरू की, मेरे को फर्स्ट सेमेस्टर में 86% आया, मैं यूनिवर्सिटी टॉपर था। जब 86% आ गए, सारी टीचर्स ने नोटिस किया, अरे 86% उस एम आई टी का रिकॉर्ड है। अब बाद में ब्रेक हो गया, अभी तो कुछ भी आ जाते मार्क्स, ठीक है। आ, तो आ, उस समय रिकॉर्ड था, तो टीचर्स ने नोटिस किया अरे ये कौन है। फिर माधवी लता मैडम नाम की एक मैथ, मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट में एक प्रोफेसर है, तो आ, वो उन्होंने मेरे को राखी बांधी है, she is my rakhi sister. तो आ, उन्होंने बुलाया, अरे वरुण क्या है, तो मैंने मैम को पूरा सिचुएशन घर की मेरी एक्सप्लेन की, और उन्होंने एक प्रोफेसर से लेकर डीन से लेकर डायरेक्टर से लेकर हर एक को मेरी सिचुएशन पहुंचा दी, एंड उस वहाँ से एक प्रोसेस चालू हो गया, ठीक है। सेकेंड ईयर तक वो प्रोसेस पूरा नहीं हुआ था, तो मेरी फ़ीस मेरे फ्रेंड्स ने भरी है, है ना, फ्रेंड्स ने, उनके पेरेंट्स ने। मेरा एक फ्रेंड शायद यहीं बैठा है अभी, आया है, मैसेज आया था। ओके, तो सेकेंड ईयर में ऐसा हो गया। फिर थर्ड ईयर और फाइनल ईयर में वो फ्रीशिप मिल गई, मेरी इंजीनियरिंग ख़त्म हो गई। इंजीनियरिंग होने के बाद अभी ये सिविल सर्विसेज का भूत कैसे आया, अभी इंजीनियरिंग के बाद मैं प्लेस, मैं तो यूनिवर्सिटी टॉपर हूँ, मुझे गोल्ड मेडल मिला हुआ यूनिवर्सिटी का। अ, ऐसा था कि अभी इंजीनियरिंग के बाद क्या जॉब वगैरह के लिए इंटरव्यूज़ दिए, जॉब्स लग गई। मेरे को बहुत पाँच छः जगह से अभी भी ऑफर्स हैं, मतलब स्टैंडिंग है, बोला कभी भी आपको आना है आप कॉल करो आ जाओ, ठीक है। सो प्लेसमेंट अच्छी हो गई थी, आ, लेकिन हमको भूत सिविल सर्विस का तब तक चढ़ चुका था। कैसा हुआ, मैं टू थाउजेंड इलेवन में अन्ना हज़ारे का मूवमेंट शुरू हुआ, अन्ना हज़ारे का मूवमेंट शुरू हुआ। हमारे मेरे दोस्त लोग काफ़ी अच्छे हैं, है ना, तो हम लोग ऐसे चर्चा करते रहते थे यार क्या चल रहा है दुनिया में, है ना। तो ऐसे अन्ना हज़ारे का सारे बोलते थे यंगस्टर्स को आगे आना चाहिए, कुछ तो देश के लिए करना चाहिए। तो हम लोग बोलते हैं यार ये क्या है, कुछ करना चाहिए क्या अपने को ऐसे, है ना। तो हुआ कि हाँ यार ठीक है, सोचते हैं कुछ करते हैं। तो सबसे पहले सोचा था कि अपने स्टडीज़ से रिलेटेड ही कुछ करेंगे, कुछ अच्छा प्रोजेक्ट बनाएंगे जो सबको हेल्प हो सके। तो बी में प्रोजेक्ट लिया, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हुआ। तो बोला यार प्रोजेक्ट का तो वाट लग गया, ठीक है। तो हुआ कि और कुछ करते हैं। तो मैंने सबसे पहले मेरे को कॉर्पोरेट सेक्टर में जॉब मिली थी, तो मैंने बोला यार कॉर्पोरेट में नहीं जाते हैं, हमको अपने टेक्निकली रहना है, हम पब्लिक सेक्टर में जाएंगे। पब्लिक सेक्टर की तैयारी मतलब गेट वगैरह की, मैंने गेट थर्ड ईयर में दी थी, मेरा रैंक 384 आया। फाइनल ईयर में दी 143 आया। बोला यार अब तो सेट है, आईआईटी मिल रहा है, सब मिल रहा है, किसी भी कंपनी में जॉब मिल जाएगा।
ये पीएसयू का जॉब मिल गया, तब मैं कुछ लोगों से मिलने गया, है ना, ऐसे ही चर्चा करते करते। तो उन्होंने बोला यार तू टेक्निकली इतना अच्छा है, है ना, you are so good, you are so bright, why don't you give I E S, engineering services. अब मैंने सिलेबस देखा, बोला यार ये तो अपना ठीक है, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो इंजीनियरिंग सर्विसेज की तैयारी शुरू करते हैं। तो अभी तक मेरी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गई थी, ठीक है, मैंने गेट दे दी थी और I was about to take admission. तो मैंने बोला यार इंजीनियरिंग सर्विसेज करते हैं, पीएसयू छोड़। तो मैंने पीएसयू को नहीं लिया, मैंने इंजीनियरिंग सर्विस की तैयारी शुरू की। तीन चार महीना मैंने वो किया, ठीक है, अ, तीन चार महीना वो किया। तब लोगों से बातचीत चालू ही रहती है, आप वैक्यूम में जाके पढ़ाई नहीं शुरू करते, है ना। सो आप लोगों से बातचीत करते तो किसी ने मेरे को सजेस्ट किया यार तू इतना ब्राइट है, है ना, तू इंजीनियरिंग सर्विसेज क्यों कर रहा है, तू सिविल सर्विसेज देख, है ना, वो तो और बड़ी पोजीशन है। तो मैंने बोला हाँ यार ये भी सही है, है ना। अ, तो सिविल सर्विसेज का देखते हैं क्या है। तो पहले तो उठाया हिस्ट्री ज्योग्राफी कुछ नहीं समझा, मैं बोला यार ये तो सर का दर्द है, है ना। तो, अ, उसके बाद मैंने बोला करेंगे। तो मैं एक जन से मिलने गया था। अब मैं यहाँ पे दूसरा रीज़न बताता हूँ हम क्यों पीछे रह जाते हैं। मैं एक जन से मिलने गया था, वो बोल रहे थे कि यार यूपीएससी में जो पास होते हैं ना, ये तो तीस मार्क खान होते हैं, है ना, मतलब ये। तो देखो, अ, जब भी आप, अ, जब आप खुद को सब स्टैंडर्ड समझने लगते हो कि यार वो तीस मार्क खाने में सब स्टैंडर्ड हूँ, है ना, एक्स्ट्राऑर्डिनरी और सु-, अ, सब स्टैंडर्ड में कभी कॉम्पिटिशन नहीं होता, ठीक है। अगर आप खुद को सब स्टैंडर्ड मान लिए हैं तो आप कभी एक्स्ट्राऑर्डिनरी से कम्पीट ही नहीं कर सकते, है ना। तो मैं जब उनसे मिलने गया था तो मैंने उनको बोला था कि वो होगा तीस मार खान, मैं भी तीस मार खान हूँ, ठीक है। तो हम दोनों, तो आपका जो हमारे यहाँ बाहर का एटीट्यूड होता है ना, अभी मैं, मेरे को ती-, दो तीन दिन से इंटरव्यूज़ लेने जब आ रहे हैं ना, वो पूछते हैं कि आपका बैकग्राउंड है, हाँ आप तो बहुत ब्राइट हो, लेकिन जो फिफ्टी सिक्सटीज़ वाले हैं उनका क्या, है ना। तो मैं उनको बोलता हूँ फिफ्टी सिक्सटीज़ वाले अगर खुद को फिफ्टी सिक्सटीज़ वाले और हमको ब्राइट समझने लगेंगे तो हमसे कम्पीट ही नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो फिफ्टी सिक्सटीज़ वाले हैं वो उनकी एग्जाम के लिए फिफ्टी सिक्सटीज़ वाले, सिविल सर्विसेज के लिए सब इक्वल्स हैं, ठीक है। अगर ऐसे एटीट्यूड से, अगर आपके अंदर भी अभी कोई ऐसा बैठा होगा जिसको अभी लग रहा होगा यार वरुण सामने बैठा है, ये बहुत ब्राइट है, यूनिवर्सिटी टॉपर है, इसके लिए सेलेक्ट हो गया, तो अगर आप ऐसे एटीट्यूड से अभी यहाँ बैठे हैं तो आप शायद स्टेज पर कभी नहीं आ पाएंगे, ठीक है। तो आप पहले ये एटीट्यूड छोड़िए, जो पास होते हैं वो बहुत भारी है। तो मैं ये सेम एटीट्यूड सिविल सर्विसेज के लिए भी था, जो लोग मेरे को बोलते थे बहुत भारी है, तो मैं बोला यार ठीक है अपन से भी हो जाएगा। तो अभी सिविल सर्विसेज का डिसीजन लिया, ये तब दिसंबर का टाइम आ गया था, दिसंबर 2012, ठीक है। अब, अ, जा-, मेरी ज्वाइनिंग जनवरी में थी। म-, मम्मी घर का फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं था, तो मम्मी बोल रही थी यार अब तो जॉब करना है, अब मेरे को, मैं थक गई हूँ, मेरे को पैसे चाहिए अभी, अ, और मेरे को सिविल सर्विसेज का भूत चढ़ा था। तब मैं मम्मी दस पंद्रह दिन मेरी मम्मी मेरे से बहुत नाराज़ थी, बोल, बोलती नहीं थी, बातचीत हमारी होती थी, लेकिन वो आपको समझता है, राइट। म-, अ, मम्मी और बेटे का एक कनेक्शन होता है, आपको समझने लगता है कि आपकी मम्मी आपसे नाराज़ है। लेकिन तब तक मेरी ज्वाइनिंग की डेट जा चुकी थी, मम्मी भी कुछ कर नहीं सकती थी, तो मम्मी ने भी फिर मेरे को सपोर्ट किया। बाद में मेरी मम्मी ने मेरे को फुल सपोर्ट किया किसी भी तरीके से।
अब आ गया जनवरी का टाइम। जनवरी 2013 मैंने डिसीजन लिया कि मुझे सिविल सर्विसेज करना है। जनवरी 2013 मैंने प्रिपरेशन शुरू की। मई 2013 में मैंने डिसाइड किया कि मेरे को प्रीलिम्स देनी है। मेरे पास चार ही महीने थे प्रिपेयर करने के लिए, तब तक मैंने कुछ नहीं पढ़ा था, ठीक है। चार महीने में पढ़ाई कैसे करनी है मैं लेक्चर्स में बहुत बार डिस्कस करता हूँ, मैं अभी उस पर दो दो घंटे के लेक्चर्स लेता हूँ उस पर, ठीक है। तो चार महीने में मैंने न्यूज़ न्यूज़पेपर्स पे बहुत ज़्यादा फोकस किया, सब्जेक्ट कुछ सब्जेक्ट सेलेक्ट किए, प्रायोरिटाइज किया, सारे सब्जेक्ट्स नहीं किए। मैंने एंशिएंट हिस्ट्री, मिडिवल हिस्ट्री आज तक नहीं पढ़ी है, ठीक है। और मुझे अभी भी कुछ क्वेश्चंस पूछ ले तो मैं वहाँ से कभी कभी चला जाता हूँ, यार नहीं ये अपना अपनी बस की बात नहीं है। तो मैंने बहुत सेलेक्टेड स्टडी की, बहुत फोकस स्टडी की। चार महीने में मैंने प्रीलिम्स दी। अब प्रीलिम्स देने के बाद एक फीलिंग आ जाती है, यार अपना प्रीलिम्स क्लियर हो रहा है, ठीक है। सो मैं एग्जाम हॉल के बाहर निकला तो अरे वो फीलिंग थी, अरे यार अपना प्रीलिम्स क्लियर हो जा रहा है, तो अब मेंस की तैयारी करना शुरू करना है। ओके ठीक है, मेंस की तैयारी शुरू। अब मेंस के लिए ऑप्शनल सेलेक्ट करना है। अब ऑप्शनल मैं लोगों से पहले बात की थी तो बोला था ज्योग्राफी ऑप्शनल अच्छा है, पबैड अच्छा है, बहुत लोग लेते हैं। तो मैंने ज्योग्राफी की पढ़ाई शुरू की। ज्योग्राफी पढ़ा, वो सविंद्र सिंह उठाया, अरे यार ये क्या बोल रहा है, दो पेज, दो चैप्टर्स हुए, दो चैप्टर्स इतने ज़्यादा हो गए कि कुछ समझ नहीं रहा था। मैं बोला यार ज्योग्राफी अपने बस की बात नहीं है, हटाओ। पबैड उठाया, पबैड उठाया, वो थिंकर्स की लिस्ट, अरे बाप रे सर दुखने लगा, तो पबैड हटाया। उसके बाद मैंने एंथ्रो उठाया, वो हटाया, साइकोलॉजी उठाया, वो हटाया। अब इसमें जो है अब तक प्रीलिम्स का रिजल्ट आ गया था, मेरा ऑप्शनल फाइनल नहीं हुआ था। अब ऐसी हालत में क्या किया जाए। मैं चिन्मय भैया के पास गया, अरे चिन्मय भैया ये क्या हो गया है, है ना, मेरे को समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ। तो चिन्मय भैया ने बोला एक काम कर, तो अब तू पोल साइंस पढ़ के देख, ठीक है। तो मैंने पोल साइंस की शुभ्रा।